Hi guys, the technical Sahayak channel पे आपका स्वागत करता हूँ। अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, आप नए नए एप्लीकेशन या गेम के बारे में वीडियो बनाते रहते हो अपने चैनल पे, तो आपके लिए आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, क्योंकि मैं आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ किस तरह से आप बहुत ही आसानी से पता कर पाओ प्ले स्टोर के अंदर कौन सा एप्लीकेशन नया लॉन्च हुआ है या फिर कौन सा गेम नया लॉन्च हुआ है प्ले स्टोर के अंदर। तो आज मैं इस वीडियो के अंदर सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप इस चैनल पे नए व्यूअर हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे रोजाना वीडियो डालता रहता हूँ। और इस चैनल के साथ आप भी जुड़ जाइए आने वाला हर वीडियो देखने के लिए। अगर आप किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हो आपकी टॉपिक के बारे में। मैं बहुत ही जल्द कोशिश करूँगा आपकी टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाने का। तो चलिए ज़्यादा ना टाइम लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जो करना है, आपको आपकी प्ले स्टोर को ओपन करना है और जैसे ओपन करोगे आपके पास इस तरह से प्ले स्टोर की इंटरफेस हो जाएगा। अब आपको जो करना है, आपको नीचे की तरफ यहाँ पे ऐप्स दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे आपके पास प्ले स्टोर की ऐप की लिस्ट आपके पास हो जाएगा। आपको यहाँ पे जो करना है, अभी आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे कैटेगरीज लिखा दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे आपके पास प्ले स्टोर की कैटेगरी वाइज सारी एप्लीकेशन की लिस्ट आपके पास हो जाएगा। यहाँ पे इसको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ये जो सेटिंग वाला लोगो दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे आपके पास प्ले स्टोर की वो सारी एप्लीकेशन आ जाएगा जो अभी नया लॉन्च हुआ है। तो मैं आपको दिखाने के लिए पहले वाला जो एप्लीकेशन है जिसका नाम है ब्लैक आर्ट वॉलपेपर, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जो अबाउट this app लिखा है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। तो अभी आप देख पा रहे हो पाँच अप्रैल दो हज़ार बीस को ये ऐप लॉन्च हुआ है और आज का तारीख आप देख पा रहे हो तेरह अप्रैल है, मतलब कुछ ही दिन पहले ये एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है। तो आपके पास इसी तरह से वो सारे एप्लीकेशन हो जाएगा जो अभी नया लॉन्च हुआ है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये सारे एप्लीकेशन अभी कुछ ही दिन के अंदर लॉन्च हुआ है प्ले स्टोर के अंदर। तो आप चाहो तो यहाँ से किसी भी सॉफ्टवेयर को अपने फ़ोन में डाउनलोड करके देख सकते हो, या फिर आप एक यूट्यूबर हो तो आप यहाँ से, से किसी एक सॉफ्टवेयर के बारे में वीडियो भी बना सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये तो रहा है वो सारे एप्लीकेशन जो कुछ ही दिन पहले प्ले स्टोर पे लॉन्च हुआ है। लेकिन आप बात करते हैं कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जो कुछ ही दिन के अंदर प्ले स्टोर पे लॉन्च होगा। तो इसे भी आप बहुत ही आसान तरीके से जान सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो ऊपर की तरफ आपको वहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते हुए जाने के बाद एकदम लास्ट में मिलेगा आपको, यहाँ पे एकदम लास्ट में मिलेगा अर्ली एक्सेस, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और आप यहाँ पे देख पा रहे हो अनरिलीस्टेड एप्लीकेशन, मतलब जो एप्लीकेशन अभी तक रिलीज नहीं हुआ है वो सारे एप्लीकेशन आपके पास यहाँ पे शो हो रहा है।
ये सारे एप्लीकेशन अभी तक प्ले स्टोर के अंदर रिलीज नहीं हुआ है, लेकिन अभी ट्रायल वर्जन पे चल रहा है। ये तो रहा वो दोनों ऑप्शन जिसकी मदद से आप पता कर पाओगे कि कौन सा एप्लीकेशन नया लॉन्च हुआ है प्ले स्टोर के अंदर और कौन सा एप्लीकेशन अभी तक प्ले स्टोर के अंदर लॉन्च नहीं हुआ है, बस ट्रायल वर्जन पे। अगर आपको ये जानकारी पसंद आया है तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि यहाँ से आपको आगे चल के नए नए जानकारी मिल सकता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद पास में घंटी को दबाना मत भूलिएगा। उससे ये होगा आगे चल के मैं कोई भी वीडियो अपने चैनल पे पोस्ट करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन सीधे आपके तक चला जाएगा। तो चलिए मिलते हैं आगे एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।